बिग बॉस के घर के अंदर आते ही Raftaar ने बताए अपने Top-5 कंटेस्टेंट। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही हैं, weekend ka waar अब बहुत जल्द हम सबको दिखाई देने वाला है और इस weekend ka waar पर हम सबको नजर आने वाले हैं रैपर Raftaar. और Raftaar जैसे ही बिग बॉस के मंच पर आएंगे, पांच ऐसे कंटेस्टेंट के नाम वो बताने वाले हैं जो होंगे बिग बॉस के Top-5 कंटेस्टेंट। जी हाँ, आपको बता दें कि Raftaar इससे पहले भी कई बार घर के मंच पर आ चुके हैं और कई बार उन्होंने अपने Top-5 भी बताए हैं और उनमें से कई सारे कंटेस्टेंट Top-5 पर पहुंचते भी हैं। तो किस किस कंटेस्टेंट का नाम लिया है Raftaar ने Salman Khan के सामने? क्या आपके फेवरेट कंटेस्टेंट को Raftaar ने Top-5 में रखा है या नहीं रखा है? पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, लेकिन चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो Raftaar ने सबसे पहले नंबर पर रखा है Rajat Dalal को। जी हाँ, ना ही Vivian Dsena को, ना ही Karanveer Mehra को। कह दिया है कि रजत, जिस तरह की गेम तुम घर के अंदर खेल रहे हो, नंबर वन खिलाड़ी तुम हो और हंड्रेड परसेंट Top-5 में तुम पहुँचेगो पहुँचेंगे और शो भी तुम जीतने वाले हो। दूसरा नाम यहाँ पर उन्होंने Karanveer Mehra का लिया और कहा कि मेरे लिए दूसरे नंबर पर करण है, इसे मैं काफ़ी दिन से काफ़ी पहले से जानता हूँ, हम दोनों ने एक साथ काम भी किया है। तो Raftaar ने कहा कि करण जो है काफ़ी ज़्यादा तेज़ दिमाग वाला भी है, जो कुछ भी वो घर के अंदर कर रहा है वो काफ़ी सोच समझ कर कर रहा है और वो दूसरे नंबर पर है। तीसरे नंबर पर रखा Vivian Dsena को और Raftaar ने Vivian Dsena की जमकर तारीफ कर डाली है और कहा है कि घर के अंदर तुम जो कुछ कर रहे हो, तुमने हर एक चीज़ जो है वो सोच समझ कर की है, तुम्हें पता है क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तुम बिल्कुल भी कंफ्यूज नज़र नहीं आ रहे हो। जबकि कई सारे कंटेस्टेंट जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज भी नज़र आ रहे हैं। चौथे नंबर पर दिग्विजय राठी को रख डाला और कहा कि इससे पहले तुम शोज़ भी करके आए हो, मैं तुम्हें पहले से भी जानता हूँ, लेकिन तुम्हें घर के अंदर और ज़्यादा कुछ करना है। मैं तुम्हें नंबर वन पर भी रख सकता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम ऐसा खेलो कि अगली बार जब मैं बिग बॉस के मंच पर आऊँ तो तुम नंबर वन पर रहो। जी हाँ, यहाँ पर आपको बता दें कि जो नंबर पर अविनाश को तो रखा, लेकिन सबसे ज़्यादा इन Top-5 में Raftaar ने अगर किसी की तारीफ़ की तो वो दिग्विजय राठी थे। और Raftaar ने कहा कि तुम्हें चौथे नंबर पर रखकर मुझे काफ़ी ज़्यादा दुख भी हो रहा है, क्योंकि मैं तुम्हें पहले नंबर पर रखना चाहता था और मैं चाहता हूं कि तुम प्रूव करो कि तुम नंबर वन तक जा सकते हो, इस तरह की गेम तुम खेलो। तो ये कुछ बिग बॉस के घर के अंदर आपको weekend ka waar पर देखने को मिलने वाला है। आपका इसके बारे में क्या कुछ सोचना है, कितने एक्साइटेड हैं आप weekend ka waar देखने के लिए कमेंट करें और लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।